ईमानदारी का खजाना, अर्जुन। एक गरीब पर ईमानदार किसान है, राजा दयालु। एक न्यायप्रिय और बहुत दयालु राजा है। लालची। एक कपटी और बहुत ही लालची व्यापारी है।
अर्जुन अपने खेत में मेहनत से काम कर रहा था। उसी समय उसकी कुदाल किसी सख्त चीज से टकराई तो वह सोच में पड़ गया, लेकिन उसने उत्सुकता से मिट्टी को खोदा और मिट्टी खोदता रहा। अचानक उसे एक पुराना लॉक गया हुआ बॉक्स नजर आया। उसने डरते हुए बॉक्स को बाहर निकाला और वह बॉक्स को राजा दयालु के पास ले गया। राजा दयालु ने बॉक्स को खोला तो उसमें बहुत सारे सोने के सिक्के निकले। लालची व्यापारी भी उस समय दरबार में उपस्थित था। वो दूसरों का शोषण करता था। वह भी बॉक्स पर अपना दावा करने के लिए झूठ बोलने लगा। राजा दयालु अपनी बुद्धिमानी और न्यायप्रियता के लिए जाने जाते थे। राजा दयालु ने उस लालची व्यापारी की झूठी बातों को पकड़ लिया। राजा दयालु अर्जुन की ईमानदारी से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने अर्जुन को सोने के सिक्कों का आधा हिस्सा पुरस्कार के रूप में दिया और बाकी आधा राज्य के खजाने में जमा कर दिया।
यह कहानी हमें सिखाती है कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए और दूसरों के साथ ईमानदारी से पेश आना चाहिए। ईमानदारी हमें सम्मान, खुशी और समृद्धि दिलाती है। कहानी आपकी पसंद की हो तो लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को सब्सक्राइब करें।